Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 14th of April 2022. तो 14 अप्रैल 2022 का The Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले अगर आपको लगता है कि आपका करंट अफेयर्स इस साल के यूपीएससी के लिए वीक रह गया या आपने तैयार नहीं किया है तो आप हमारी यूपीएससी की रिवीजन सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आज के सवालों के साथ, जो कि प्रीलिम्स के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पहला सवाल है, arrange the following committees based on the formation from the earliest, मतलब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको इन कमिटीज़ को अरेंज करना है। First is Balwant Rai Mehta committee, second is Ashok Mehta committee, third is L M Singhvi committee and fourth is G V K Rao committee. Easy question है, आप लोगों ने पढ़ा होगा पूरा पंचायती और ये सब जहां आपने देखा होगा। तो बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, एल एम सिंघवी और G V K Rao committee. 1 2 3 4, 1 2 4 3, 2 1 4 3 या 2 1 3 4। क्वेश्चन नंबर 2 है, consider the following statements regarding seventy third amendment act of 1992। तो 73वें अमेंडमेंट के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है the act has given a practical shape to the article 40 of the Indian constitution. दूसरा कह रहा है the act gives a constitutional status to the Panchayati Raj institutions. और तीसरा कह रहा है it has brought the Panchayati Raj institutions under the purview of justiciable part of the constitution. तो आपको बताना है कि इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट जो हैं वो करेक्ट है, 1 and 2, 1 and 3, 2 and 3 या 1 2 and 3। Question number third है, which of the following are compulsory provisions of seventy third constitutional amendment act of 1992। तो जो तिहत्तरवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है उसके कंपलसरी प्रोविजंस में इनमें से कौन कौन से आते हैं। पहला है organisation of gram sabhas in the village और ग्रुप ऑफ विलेजेस। सेकेंड है direct elections to all the seats of panchayat in the village, intermediate and district level. Third है granting powers to the panchayats to enable them to function as institution of self government. आपको बताना है इनमें से कौन से कंपलसरी प्रोविजंस है, 1 and 2, 2 only, 2 and 3, 1 2 and 3। तो आंसर्स मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। I hope you will try to attempt these questions. आप अटेम्प्ट जरूर करिएगा और बताइएगा कि आपने कितने सही किए, ठीक है ना, आंसर्स मैच करके। तो सबसे पहला सवाल जो मैंने आपसे पूछा था, एक एक कमेटी में आपको बता दूं, तो बलवंत राय मेहता कमेटी बनी थी 1957 में, याद रखिएगा, it was formed in 1957। ये ओरिजिनली अपॉइंट की गई थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए to examine the working of two of its earlier programmes, जिसके बारे में फिर इसने अपनी रिपोर्ट नवंबर 1957 में दी थी, है ना, और डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन की बात की थी इन्होंने। फिर अशोक मेहता कमेटी 1977-78 में आया था, याद रखेगा, एंड जनता गवर्नमेंट के टाइम पे इसको बनाया गया था to study the Panchayati Raj institutions in India, ठीक है ना। जीवी के राव कमेटी 1985 की कमेटी है, जो कि प्लानिंग कमीशन ने अपॉइंट की थी for the developmental procedures local self government institutions, इन सब के बारे में ये सब देख रहे थे लोग।
L M Singhvi committee 1986 में सबसे लास्ट एल एम सिंघवी बनी थी, जो constituted by Rajiv Gandhi government to revitalise the Panchayati Raj institutions and democracy and development, ठीक है ना। तो I hope you will remember the chronology. L M Singhvi last है, जी वी के राव उसके पहले 1985 में, फिर 86 में वो है। दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट सेवेंटी थर्ड एक्ट के रिगार्डिंग सही है। ये तो तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं। अगर आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 40 देखिए तो वही विलेज पंचायत से रिलेटेड है, और यहाँ पर भी जो आपका seventy third amendment, seventy second amendment act, seventy third amendment act में किया गया, वो भी सही है, ठीक है ना। और ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा जो है वो भी सही है कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को, है ना, ये भी सही है। आर्टिकल 40 आपको पता है ना, डीपीएसपी में आता है कि state shall take steps to organise village panchayats and endow them with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as units of self government. तो वही वाली बात है, बिल्कुल सही बात है। एंड तीसरा स्टेटमेंट भी सही है, पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को <clears throat> justiciable part में लेकर के आ गए। ऑब्वियसली बात है, जब वो डीपीएसपी में थे तो जस्टिशिएबल ये सब नहीं था, लेकिन जैसे ही वो एक्ट के थ्रू आ गया, स्टैट्यूटरी नेचर का आ गया, तो फिर वो जस्टिशिएबल हो जाता है, ठीक है ना। तो इसलिए ये तीनों स्टेटमेंट आपके सही हैं। <clears throat> तीसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था कि इसमें कौन से स्टेटमेंट जो है वो कंपलसरी प्रोविजंस है। तो पहला ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ग्राम सभा एक कंपलसरी प्रोविजन है, बिल्कुल। डायरेक्ट इलेक्शंस एक कंपलसरी प्रोविजन है, बिल्कुल। और तीसरा जो है granting powers to the panchayat, ये कंपलसरी नहीं है, ये आपका उसमें वॉलंटरी प्रोविजन है, ठीक है ना। तो जैसे अगर आप पूरा एक्ट पढ़ेंगे तो उसमें कुछ कंपलसरी प्रोविजन मिलेंगे आपको और कुछ आपको उसमें आपको कुछ वॉलंटरी मिलेंगे। तो ये वॉलंटरी प्रोविजन है, कंपलसरी प्रोविजन नहीं है। तो I hope you got answers to all these three questions. अब आप मुझे बताइएगा कि आपने कितने सही किए। मेंस क्वेश्चन आज का लिख लीजिए, what is Finlandization. ये मैंने ऑलरेडी टॉपिक आपको बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ है, तो आपको बताना है कि what is Finlandization, discuss its relevance in the contemporary times. आज के समय में इसका रेलिवेंस क्या है आपको बताना है, ठीक है ना। That is the thing which is important, याद रखिएगा इसको। अब यहाँ पे इंडिया के जो प्रोजेक्ट हैं ग्रोथ के, उसको थोड़ा सा आ, कम कर दिया गया है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वर्ल्ड बैंक ने अपनी रिपोर्ट निकाली जिसका नाम है South Asia Economic Focus Reshaping Norms a New Way Forward, ठीक है ना। क्या नाम है? South Asia Economic Focus Reshaping Norms a New Way Forward, इसको रिलीज किया है। एंड इसमें उन्होंने बताया है कि इंडिया की जो ग्रोथ है वो 8% के आसपास रहेगी in the current fiscal and 7.1 रहेगी इन the next fiscal. अब इसका रीज़न क्या है? ऑब्वियस सी बात है, रीज़न वही है, जैसा कि यूक्रेन वॉर हमने देखा, इसके पहले हमने कोविड का इम्पैक्ट, कोविड का इम्पैक्ट पूरी तरीके से ख़त्म हुआ नहीं था, फिर से दोबारा शुरू हो रहा है और इसके बीच में यूक्रेन वॉर हो गया, तो ऐसे में फिर ग्रोथ जो है वो ऑलरेडी एक हिट बैक लेती है। वही चीज़ यहाँ पे जो वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्टेड है in this report South Asia economic focus reshaping norms a new way forward, इसमें वही चीज़ हमको देखने को मिल रही है। These come actually under the external shocks, है ना, ये ऑलरेडी ये एक्सटर्नल शॉक्स में आते हैं, है ना, these are the external shocks. And इसमें गवर्नमेंट ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ऑब्वियसली बात है, कोविड भी एक्सटर्नल शॉक है, है फोर्स मेजोर बोलते हैं उसको, मतलब एक्ट ऑफ गॉड उसको बोल दिया था, फोर्स मेजोर। एंड दूसरा आपका यहाँ पे यूक्रेनियन वॉर भी इंडियन गवर्नमेंट के हाथ में नहीं था, तो ये कुछ रीजंस हैं कि क्यों इस तरीके से वो हुआ है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या है। Finland to decide on NATO membership within weeks. अब यहाँ पे फिनलैंड जो है वो नेटो की मेंबरशिप के लिए डिसाइड करेगा। अ, इसी में मैं आपको एक कंसेप्ट मैंने पहले भी बताया था, एक बार फिर बताता हूँ, फिनलैंडाइजेशन का। तो वो फिनलैंडाइजेशन एक वो प्रोसेस है जिसमें एक पावरफुल कंट्री एक स्मॉलर नेबरिंग कंट्री को रिफ्रेन करती है from opposing the former's foreign policy rules while allowing it to keep its nominal independence and its own political system. मतलब जब एक बड़ी पावर जो है एक छोटी नेबरिंग पावर को उसकी फॉरेन पॉलिसीज अपोज करने से मना कर देती है। मतलब जैसे कि सपोज करो यहाँ पे फिनलैंड किसका नेबर है, रशिया का नेबर है। अब फिनलैंड रशिया का नेबर था, तो 1948 के टाइम पे जब वहाँ कोल्ड वॉर चल रहा था ना स्टार्टिंग में, तो रशिया ने फिनलैंड के ऊपर बहुत दादागिरी दिखाई। मतलब फिनलैंड को मना कर दिया कि आप हमारी फॉरेन पॉलिसीज नहीं तोड़ोगे, मतलब अगर हमने यूएसए के साथ डील नहीं की है तो आप भी नेटो नहीं ज्वाइन करोगे, आप मार्शल प्लान नहीं ज्वाइन करोगे। आपको पता है मार्शल प्लान क्या था? जैसे आपको याद होगा कि दो ग्रुप्स में बट गया था वर्ल्ड। एक, एक, एक ग्रुप था आपका यूएसए वाला जिसमें कि कैपिटलिस्ट कंट्रीज आती थी, और दूसरा ग्रुप था आपका कम्युनिस्ट वाला जिसमें कि रशिया और दूसरे मेंबर्स आते थे। तो जब ये कोल्ड वॉर का एरा शुरू हुआ तो अमेरिका ऑब्वियसली बात है कैपिटलिस्टिक पॉलिसीज लेकर के आने लगा, और उससे वो सोचने लगा कि भाई ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जितनी अलग-अलग कंट्रीज हैं उनका पॉसिबल हो पाए। तो इस कारण से उन्होंने क्या किया, they started this Marshall Plan. Actually they started this Marshall Plan in order to invigorate these regions, European regions and जो भी आपके यूएसए के आसपास के रीजन्स थे। वहीं पे जो रशिया था उसको वॉरसॉ पैक्ट लेकर के आया था, ठीक है, दोनों अलग-अलग लाए। ये मार्शल प्लान लेकर के आए तो रशिया उधर से वॉरसॉ पैक्ट बोलते हैं उसको, वॉरसॉ पैक्ट जिसमें कि वो नेबरिंग जो 15-16 यूएसएसआर की कंट्रीज थी, ये सारी कंट्रीज ने मिलकर के उसको वॉरसॉ पैक्ट, जो कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी की जो कंट्रीज थी वो मिलकर के उसको लेकर आई थी। तो वैसे ही फिनलैंडाइजेशन मतलब कि आप अपोज नहीं कर सकते अपने बड़ी नेबरिंग पावर की फॉरेन पॉलिसी को। मतलब कि अगर अमेरिका से मना कर दिया बात करने के लिए रशिया ने तो फिनलैंड फिर बात नहीं कर सकता, या फिर मार्शल प्लान ज्वाइन करने से मना कर दिया तो वो ज्वाइन नहीं कर सकता। इनफैक्ट फिनलैंड ने मार्शल प्लान ज्वाइन भी नहीं किया था, जबकि वो बहुत ज़्यादा करना। अच्छा, ये आपको पता है कि फिनलैंड जो है वो नॉर्डिक कंट्री है, ये भी याद रखिएगा। जैसे ये कई बार पूछ लेते हैं क्वेश्चन कि, अ, ये कैसी कंट्री है, नॉर्डिक कंट्री है, स्कैंडिनेवियन में आती है, it comes under the Scandinavia part, है ना। तो ये भी आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए। नॉर्डिक हो गया, या आप स्कैंडिनेविया बोलो, ये दोनों ही यहाँ पे इसी पर लागू होते हैं। नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, यही तीनों हैं जो कि स्कैंडिनेविया का पार्ट है, है ना, और ये आपका नॉर्डिक कंट्रीज का पार्ट है। Let me show you the Nordic, Nordic countries once, एक बार मैं आपको दिखा दूं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं the Nordics में देखो कौन कौन से आते हैं, these are the Nordics. एक आपका यहाँ पे ये तीन, जहाँ स्कैंडिनेविया वाला पार्ट है ना, ये स्कैंडिनेविया का पार्ट है, मतलब कि this your Norway, this is your Sweden and this is your Finland. This is Norway, उसके बगल में जस्ट स्वीडन है, उसके बगल में यहाँ पे फिनलैंड है, ठीक है ना। एंड इसके बाद आपका ऊपर एक कंट्री है यहाँ पे आइसलैंड, this is Iceland. तो ये आपका बेसिकली कौन से पार्ट हो गया, the Nordics वाला पोर्शन हो गया, ठीक है ना। और यहाँ पे नीचे यहाँ एक है डेनमार्क, तो ये डेनमार्क भी आपका हो गया, ठीक है ना। तो that is the thing which is important. ये पूरे नॉर्डिक्स के अंदर आते हैं। What they are, they are called, they are called Nordics. And यहाँ पे, uh, these are the things which are important. Iceland में जैसे आपको गीजर्स बहुत मिलेंगे, हम्प बैक वेल्स बहुत मिलेंगी। आइसलैंड में आपको गीजर्स और हम्प बैक वेल्स बहुत मिलेंगी। अ, फिनलैंड में आपको बिलवेरीज बहुत मिलेंगे, फॉरेस्ट बहुत मिलेंगे। नोकिया का प्रोडक्शन यहीं से स्टार्ट हुआ था, ये भी आपको पता ना, फिनिश कंपनी थी। अ, स्वीडन में आपको आइकिया, स्पॉटिफाई, यहाँ से, यहाँ के जो डेवलपर्स हैं ये यहाँ से आए थे, है ना। और, अ, that is the thing which is important. And इसके अलावा वाइकिंग्स जो हम बोलते हैं, Vikings they are basically from the Norway part, Norway वाले पोर्शन से वाइकिंग्स। और ये, अ, सीरीज भी आई थी ना, वाइकिंग्स नाम की सीरीज भी आई थी, नेटफ्लिक्स में अवेलेबल है वो, तो देख भी सकते हैं आप। तो ये, ये है आपके नॉर्डिक्स। स्कैंडिनेविया का पार्ट बोले तो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, ये सब स्कैंडिनेवियन भी है। तो ये इसलिए बता रहा हूँ मैं क्योंकि यूपीएससी पूछता रहता है स्कैंडिनेविया का पार्ट कौन सा है, बाल्टिक नेशंस कौन से हैं। ऑब्वियसली आता है बाल्टिक का मतलब जो बाल्टिक सी के अलग अगल बगल की कंट्रीज होंगी, ठीक है ना। और बाल्कन अलग है, बाल्कन अलग है, बाल्टिक अलग है, ठीक है ना। जैसे उसमें फिर आपका, अ, बल्कनाइजेशन का एक टॉपिक आपने पढ़ा होगा, बल्कनाइजेशन, जिस, जिसने थोड़ा डिटेल में पढ़ा है, यूपीएससी की तैयारी की है, उसको सारे कंसेप्ट ऑब्वियसली बात है पता होंगे, है ना। एस्टोनिया, लातविया, लिथुआनिया, ये वाले पोर्शन कैसे अलग हुए। अब ये, ये भी याद रखिएगा कि ये जो लातविया, लिथुआनिया, ये नाटो के भी मेंबर्स हैं, है ना, ये नेटो के भी मेंबर्स हैं, मतलब ये अलग जरूर हुए थे आपके, अ, रशिया वाले पार्ट से, लेकिन they are still the members of NATO. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, अ, स्पेशली इन कंट्रीज में जिसमें डाउटफुल रहेगा ना, वो जरूर यूपीएससी पूछेगा, तो याद रखेगा इसको। एंड, uh, स्वीडन और फिनलैंड अब नेटो की मेंबरशिप का डिस्कशन कर रहे हैं, लेकिन USA, uh, Russia has made it very clear that do not even think of joining NATO, otherwise you will be treated in the same way the Ukrainians are treated. तो ये ऑलरेडी क्लियर कर दिया है रशिया ने, अब देखते हैं किस तरीके से वो आगे बढ़ते हैं। अगली जो न्यूज़ है, Patnaik wins Malcolm Adecia award. तो यहाँ पे renowned Indian economist and political commentator Prabhat Patnaik, India के इकोनॉमिस्ट हैं एंड पॉलिटिकल कमेंट्रेटर हैं प्रभात पटनायक, जिनको नेम किया गया है as the recipient of Malcolm Adecia, Adecia award for this year. तो Malcolm Adecia award for this year has been given to Prabhat Patnaik, who is an Indian economist and political commentator. तो ये आपको याद रखना है, मैल्कम अदीशिया, अ, अवार्ड। इस अवार्ड को देता कौन है? तो Malcolm and Elizabeth Aditya Trust जो है वो इसको अवार्ड को देती है। That is the thing which is important. Malcolm and Elizabeth Aditya's Trust इसको देती है इस अवार्ड को, ये आपको याद रखना है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि ये मैल्कम एडिशियाज थे कौन, ये, ये हैं कौन, या है ना। तो ये मैं आपको बता दूं कि he was Indian development economist and educator. ये आपको ये फॉरेन नाम लग रहा होगा वैसे देखने में, लेकिन he was, uh, इनका नाम था, uh, uh, मैल्कम साहित्य, uh, सथियानाथन अदिशिया इनका नाम था। And he was Indian development economist and educator. 1976 में इनको पद्म भूषण का अवार्ड दिया गया, which is India third highest civilian award. 1998 में यूनेस्को ने भी एक अवार्ड इनके नाम पे क्रिएट किया था जिसको बोलते हैं Malcolm Adiseshiah international literary prize, ठीक है ना। तो मैल्कम एडिशिया लिटरेरी प्राइज। अच्छा एक और बात है, ये इनके, I think nominated member Rajya Sabha के भी थे 1977-8 के आसपास। He was a nominated member of the Rajya Sabha as well. तो ये भी आप थोड़ा सा कुछ फैक्ट्स इनके बारे में याद रख सकते हैं, ठीक है ना। Supreme Court refuses to take a plea for uniform code for religious institutions. अब यहाँ पे एक अभी रिसेंटली प्ली गई थी जिसमें, अ, जो पिटिशनर थे उन्होंने कहा कि वक्फ एक्ट जो है, है ना, ये जो वक्फ एक्ट है 1995 का, इसको, अ, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया जाए क्योंकि ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा, अ, डिस्क्रिमिनेटरी है और this grants special favour to Muslims and the, uh, and discriminated against the Hindus and followers of other faith, ठीक है ना। तो ये क्लियर कहा गया था जो पिटीशन था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको रिफ्यूज कर दिया और कहा कि हम इस तरीके से नहीं कर सकते, we can not work like this. If some act is, uh, making some loss to you, मतलब कोई एक्ट अगर ऐसा है जिससे आपको नुकसान हो रहा है, if you are being evicted from your property और if it is doing some hurt to you, then we can think of that. आप उस लॉ की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी के बारे में सवाल कर सकते हो, बट ये नहीं बोल सकते कि ये हमको हमारे साथ डिस्क्रिमिनेट कर रहा है just for the, uh, sake of saying it, है ना। तो you have to have some proof that it is, uh, affecting you, it is affecting you negatively, it is evicting you from your property, or if it is, if it, if it is doing some harm to you, then you can bring it forward to the justice. Honorable Justice D Y Chandrachud जी ने इसको ये चीज़ क्लियर किया है जजमेंट में। और, uh, एक रिट का इसमें कंसेप्ट आया है। तो अब मैं आपको रिट का जो कंसेप्ट बताने वाला हूँ, ये समझ लो आपका रिट्स वाला पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा इसमें। और जो जो रिट्स मैं डिस्कस करूंगा, जो जो पॉइंट्स डिस्कस करूंगा, I hope question उसी से आएगा, उसके बाहर से क्वेश्चन आना पॉसिबल नहीं है। तो ये रिट्स जो मैं आपको पांचों रिट्स बताऊंगा यहाँ पे, उनकी कंडीशंस बताऊंगा, कब लग सकता है कब नहीं लग सकता बताऊंगा, उसको याद कर लेना, उसको रट लेना, ठीक है ना। मैं कोशिश करूंगा कि इसको आपको टेलीग्राम चैनल में शेयर कर दूं, तो जिस लोग जिन्होंने भी टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पेज ज्वाइन नहीं किया है उनको बता दूं कि जस्ट आप जाकर के सर्च कर लीजिए Tems I A S, T E M S I A S, just आपको जाकर के सर्च करना है टेम्स आई ए एस, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी आपको मिल जाएगा और हमारा इंस्टाग्राम पेज भी मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा।
अब जो रिट्स की बात करते हैं, यहाँ पे रिट्स की हम बात कर लें सबसे पहले, तो फर्स्ट जो इंपॉर्टेंट है रिट्स का मतलब क्या होता है, it means command in writing in the name of the court. तो कोर्ट इसको निकालती है और they are basically commands जो कि अलग-अलग uh, उनको दी जाती है। अब रिट्स जो इंडिया में है वो दो कोर्ट्स इंपॉर्टेंट है जो, जो कि निकाल सकती हैं। एक है आपकी आर्टिकल 32 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन में सुप्रीम कोर्ट को पावर है and that is for the fundamental rights, यानी कि फंडामेंटल राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के अंतर्गत रिट्स निकाल सकती है। एंड वहीं पे हाई कोर्ट के पास और ज़्यादा ब्रॉड है आर्टिकल 226 के अंतर्गत, आर्टिकल 226 के अंतर्गत हाई कोर्ट के पास पावर है कि बाकी जितने भी मुद्दे होंगे वहाँ पे अगर कोई रिट्स की जरूरत है तो वो हाई कोर्ट निकालेगा। तो अगर आपसे कभी पूछे कि ज़्यादा रिट्स कौन निकाल सकता है, ज़्यादा ज़्यादा डाइवर्सिटी किसके पास है रिट्स निकालने की, तो ऑब्वियस सी बात है वो ज़्यादा ज़्यादा डाइवर्सिटी हाई कोर्ट के पास है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के पास केवल और केवल फंडामेंटल राइट्स के केसेस में ऐसा पावर है कि वो रिट्स निकाल सकते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो रिट्स के काइंड है या प्रकार है हम बता दें तो वो पांच तरीके की होती है। पहली जो रिट्स होती है वो तो होती है the writ of habeas corpus, ठीक है ना, क्या बोलते हैं, the writ of habeas corpus. तो हेबियस कॉर्पस का मतलब होता है to have the body of. इसका मतलब क्या होता है literal, to have the body of, मतलब कि जब कोई प्रिजनर, मान लो सपोज करो अनलॉफुली किसी को पकड़ लिया गया, ठीक है ना, या फिर किसी को डिटेन कर लिया गया, अब उसके ऊपर एक मेजर जो, जो पकड़ने वाली अथॉरिटी उसके ऊपर एक मेजर ऑब्लिगेशन है कि विद इन 24 आवर्स उस व्यक्ति को कोर्ट के सामने आपको पेश करना होगा, और कोर्ट अगर चाहेगी तो फिर उसको आपको रिलीज करना होगा, ठीक है ना। तो आप इस तरीके से अनलिमिटेड टाइम के लिए होल्ड नहीं कर सकते, है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is the thing which is important कि यहाँ पे आप uh, किसी भी व्यक्ति को बिना uh, पेश किए 24 घंटे के अंदर आपको पेश करने, करना ही करना पड़ेगा। तो this is the writ of habeas corpus, to have the body of, मतलब कोर्ट कह, कह सकता है कि भाई इसको ले आओ, है ना, आपने इसको पकड़ लिया है, अनलॉफुली पकड़ा है या लॉफुली पकड़ा है, आप इसको ले आओ, कैसे भी तरीके से पकड़ा है उसको 24 घंटे के अंदर पेश करना पड़ेगा। दूसरी जो फेमस रिट है वो है the writ of mandamus, ठीक है ना, कौन सी रिट है, the writ of mandamus. अब रिट ऑफ मैंडमस की अगर हम बात करें तो मैंडमस का मतलब होता है टू मैंडेट। मैंडमस का मतलब क्या होता है, टू मैंडेट। ये कब इशू होती है, it is actually issued by the court to direct a public authority to perform the legal duties which it has not it has not performed और रिफ्यूज टू परफॉर्म। तो मैंडमस की जो रिट है उसका मतलब होता है we command. Mandamus का मतलब होता है we command, मतलब हम आपको कमांड दे रहे हैं, मैंडेटरी कर रहे हैं आपके लिए, we command. तो यहाँ पे कोर्ट्स कमांड कर रही हैं एक पब्लिक ऑफिस को, एक पब्लिक अथॉरिटी को कि वो अपनी लीगल ड्यूटीज को पूरा करे, he should follow the legal duties, या फिर जो ड्यूटीज उसके ऊपर हैं उनको पूरा करे अगर वो उसको परफॉर्म नहीं कर रहा है या रिफ्यूज कर रहा है परफॉर्म करने से, ठीक है ना। तो that is the thing which is important. Court इसको इशू करती है against public officials, public corporations, tribunals, inferior court और the government. Government के खिलाफ भी, पब्लिक ऑफिशियल्स के लिए भी, पब्लिक कॉरपोरेशंस के लिए भी, ट्रिब्यूनल के लिए भी, इंफीरियर कोर्ट के लिए भी ये रिट ऑफ मैंडेमस जो है वो निकाली जा सकती है। लेकिन ये किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल या बॉडी के लिए नहीं निकाली जाएगी। याद रखिएगा, writ of mandamus can not be issued against the private individuals और बॉडी। तो ये आपको याद रखना है, प्राइवेट इंडिविजुअल और बॉडी के खिलाफ नहीं निकाल सकते, प्रेसिडेंट और गवर्नर ऑफ the state के लिए भी आप नहीं निकाल सकते, और वर्किंग चीफ जस्टिस के लिए भी आप मैंडेमस नहीं निकाल सकते। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होने का है, ये आप याद रखिएगा। अब मैंडेमस की बात कर रहे हैं, further it can not be issued in the following circumstances. अब कुछ केस और हैं जहां मैंडेमस की जो, जो मैंडेमस की रिट है वो नहीं निकाली जा सकती। पहला, if the duty in question is discretionary and not mandatory. अगर किसी व्यक्ति की जो ड्यूटी है, जो पब्लिक ड्यूटी की हम बात कर रहे थे कि कोई अपनी ड्यूटी अगर परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो अगर वो ड्यूटी डिस्क्रिशनरी नेचर की है, मैंडेटरी नेचर की नहीं है, तो ये रिट नहीं निकाली जा सकती। अगर कोई नॉन स्टेट्यूटरी फंक्शन है तो उसके लिए ये मैंडेमस की रिट नहीं निकाली जा सकती, ठीक है ना। अगर प्राइवेट नेचर का कोई काम है, अगर कोई प्राइवेट नेचर की ड्यूटी है तो वो इसके लिए मैंडेमस नहीं निकाली जा सकती। Where such directions involve violation of law, अगर मान लो कोई ऐसी मैंडेमस की डायरेक्शन आने से लॉ का वायलेशन होता है तो लॉ के वायलेशन के केस में भी ये रिट नहीं निकाली जा सकती, ठीक है ना। Where there is any other remedy available under the law, अगर कोई और दूसरा रेमेडी अवेलेबल है तो भी मैंडेमस की रिट नहीं निकाली जा सकती, तो आपको दूसरी रेमेडी फॉलो करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तीसरी जो रिट है वो थी कुओ वारंटो। कुओ वारंटो मतलब by what warrant, quo warranto मतलब बाय what warrant. तो यहाँ पे जो रिट है इसमें कोर्ट जो है एक पर्सन को जो कि होल्ड कर रहा है पब्लिक ऑफिस, उससे ये कहती है कि आप शो करिए under what authority you are holding that office, ठीक है ना। तो quo warranto is basically a writ जिसके अंतर्गत कोर्ट जो है वो किसी पब्लिक अथॉरिटी को जो ओन करने वाला, पब्लिक अथॉरिटी पे किसी पोस्ट पे बैठा कोई व्यक्ति है, उससे कहती है कि you should show us by what authority you are holding this office, by what authority you are holding this office. तो basically it is, if it is found that a person is not entitled to hold that office, अगर कोई व्यक्ति, अगर ऐसा पता चलता है कि सपोज करो कि कोई, अ, अ, किसी, अ, किसी बोर्ड का कोई चेयरमैन है, अब उस बोर्ड का वो चेयरमैन बन नहीं सकता लेकिन उसको बना दिया गया सपोज करो, तो यहाँ पे कोर्ट उस व्यक्ति से बोलेगी कि बाय what authority आप इस, इस ऑफिस को होल्ड कर रहे हैं, under what head and seal you are holding this office, तो you have to show us. तो ये कोर्ट ऐसा मंगा सकती है। तो that is what you should understand. अब याद रखिएगा कि जो कुओ वारंटो की रिट है वो कौन-कौन से केसेस में निकल सकती है। याद, it can also not be issued with respect to a private office, ये प्राइवेट ऑफिस के केस में नहीं निकलती, again it is public office only. And, uh, कुछ कंडीशंस है जो कि फुलफिल होनी चाहिए कुओ वारंटो की रिट के लिए। पहली है public office is wrongfully assumed by the private person. अगर कोई व्यक्ति प्राइवेट पर्सन है जिसने कि रॉन्गफुली किसी पब्लिक ऑफिस को अज्यूम कर लिया तो उसके अगेंस्ट ये रिट आएगी।
Office was created by constitution or law and the person holding the office is not qualified to hold the office under the constitution or law. तो मतलब कि कॉन्स्टिट्यूशन ने उस पोस्ट को क्रिएट किया, लेकिन जो व्यक्ति है उसके पास नेसेसरी क्वालिफिकेशन नहीं है। सपोज करो public office must be of permanent nature, वो जो पब्लिक ऑफिस है वो परमानेंट नेचर का होना चाहिए, ठीक है ना। And the nature of duties arising from the office must be public, जो ड्यूटीज हैं उसके अंदर ऑफिस के अंतर्गत वो पब्लिक नेचर की होनी चाहिए, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। अगली जो रिट है वो है सर्शियोरेरी। सर्शियोरेरी की रिट क्या होती है, मतलब टू सर्टिफाई। अब देखो दो रिट एक साथ हम पढ़ेंगे, सर्शियोरेरी की रिट और प्रोहिबिशन की रिट। दोनों रिट्स हैं कोर्ट लोअर कोर्ट्स के लिए निकालता है। ये दोनों ही रिट्स जो हैं, एक सर्शियोरेरी हो गई और एक दूसरी प्रोहिबिशन हो गई। ये दोनों ही रिट्स जो हैं ये एक कोर्ट अपने लोअर इंफीरियर कोर्ट्स के लिए निकालता है, लेकिन सर्शियोरेरी में वो सर्टिफाई करता है, टू सर्टिफाई, एंड प्रोहिबिशन में वो प्रोहिबिट करता है। तो सर्टिफाई क्या करता है बेसिकली, मान लो कोई लोअर कोर्ट है, कोई ट्रिब्यूनल है, उसने कोई ऑर्डर पास कर दिया, ठीक है ना, सपोज करो कोई ऑर्डर पास कर दिया, तो अगर सबऑर्डिनेट कोर्ट ने बिना ज्यूरिसडिक्शन के, बिना ये समझे कि उसके पास वो पावर है या नहीं, अगर कोई जजमेंट दे दिया है, तो जो उसके ऊपर की कोर्ट है वो कह सकती है कि भैया सर्शियोररी की रिट से कि आप सर्टिफाई करें कि आपने किस पावर के अंतर्गत इस, इस जजमेंट को पास किया है, ठीक है ना। तो उसको क्वैश करने का अधिकार भी कोर्ट रखती है। तो अगर सुप्रीम जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है वो बिल्कुल अपने लॉ एंड प्रोसीजर को फॉलो ना करते हुए या अपने जुरिस्डिक्शन को ओवर स्टेप करते हुए कोई जजमेंट दे दे, तो इसको क्वैश किया जा सकता है। That is actually your certiorari, मतलब सर्टिफाई करके उसको क्वैश भी कर सकता है कोर्ट, उसको अपर कोर्ट। प्रोहिबिशन में उल्टा होता है, प्रोहिबिशन में जजमेंट पास नहीं हुआ होता है, प्रोहिबिशन में पहले ही जो अपर कोर्ट है वो लोअर कोर्ट को प्रोहिबिट कर देता है कि आप इसमें जजमेंट नहीं दे सकते हैं, ठीक है ना। तो डायरेक्टली जब उनको पहले ही मना कर दिया जाए कि now you will not be able to give the judgement in this so and so case because you do not have the required powers, तो उसको हम बोलते हैं क्या, प्रोहिबिशन। तो इसको I hope you got clarity, आपको याद रहेगा अभी ये। तो ये रिट्स का कंसेप्ट था, I hope मैंने अच्छे से आपको समझा दिया होगा, है ना। मैंने अपनी तरफ से प्रयास तो किया है पूरा, अब आप समझ जाएंगे, I hope you you would have understand. तो यूजीसी ने इशू कर दिया है norms for students to do two programs at once, मैंने आपको कल भी बताया था। एंड uh, पीएचडी के अलावा ये गाइडलाइंस जो है सब सभी अकेडमिक प्रोग्राम्स में अवेलेबल रहेगा। They can under graduate हो चाहे पोस्ट ग्रेजुएट है, they can undergo two degrees at once, दो डिग्री एक साथ कर सकते हैं, है ना। लेकिन एक चीज़ है कि स्टूडेंट जो है वो रिट्रोस्पेक्टिव बेनिफिट्स इसमें नहीं मांग सकते, they can not ask for retrospective benefits under this, है ना। तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंतर्गत ये प्रोग्राम ये प्रपोज किया गया था, उसी को यहाँ पे आगे बढ़ाते हुए आ, दो डिग्रीज का जो प्रोग्राम है उसको आगे बढ़ाया जा रहा है ना यूजीसी के अंतर्गत। I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल्स हैं यहाँ पे।
नेपाल की ड्विंडलिंग फॉरेक्स रिजर्व, तो नेपाल का जो फॉरेक्स रिजर्व है बहुत कम होता जा रहा है। इसका रीज़न क्या है मैं आपको बता दूं कि नेपाल की जो इकोनॉमी एक्चुअली वो टोटली डिपेंडेंट अपॉन टूरिज्म है। नेपाल की जो इकोनॉमी है वो डिपेंडेंट अपॉन टूरिज्म है। एंड चूंकि कोविड नाइन्टीन के बाद आपने देखा होगा कि टूरिज्म बिल्कुल सेक्टर बहुत ज़्यादा हिट हुआ था, एंड इसके बाद यूक्रेन का वॉर भी स्टार्ट हो गया, तो अगेन टूरिज्म सेक्टर हिट हो रहा है। तो ये जो रीजंस हैं they are the reasons because of which जो फॉरेक्स रिजर्व है नेपाल का वो कम हो रहा है। अच्छा, नेपा-, नेपाल की क्राइसिस में और श्रीलंका की क्राइसिस में एक डिफरेंस ये है कि नेपाल के पास डेट नहीं है बहुत ज़्यादा, दूसरे कंट्रीज़ का डेट नहीं है। श्रीलंका के पास डेट इतना ज़्यादा है कि वो तो सर्वाइव ही नहीं कर पा रहा है, ठीक है ना। तो that is the major difference between the two. लेकिन आपको याद रखना है कि नेपाल की जो कंडीशन है वो क्यों ख़राब हो रही है, ये ज़रूर आपको याद रखना है, ठीक है ना। अभी नेपाल राष्ट्र, वहाँ पे ने-, उनका जो सेंट्रल बैंक है उसको बोलते हैं नेपाल राष्ट्र बैंक, ठीक है ना, उसको क्या बोलते हैं, नेपाल राष्ट्र बैंक, बैंक। और उसका जो, अ, फॉरेक्स रिजर्व है लगभग 18.5% घटा है, 18.5% डिक्रीज हुआ है फॉरेक्स रिजर्व नेपाल का। तो ये काफ़ी बड़ा डिक्रीज है, काफ़ी बड़ा डिक्लाइन है। तो ये दिखाता है कि फाइनेंशियल सिचुएशन जो नेपाल की है बहुत ज़्यादा अच्छी है नहीं, तो ये आपको याद रखना है। और एक और चीज़ कि वहाँ पे जितना स्पीड से, अ, फॉरेक्स रिजर्व आ रहा है उससे ज़्यादा रिस-, अ, स्पीड से वो आउटगोइंग है, तो outgoing is much more speed than incoming, इस कारण से ये हो रहा है। Hits and misses India solar power energy targets. तो अभी आपको पता होगा कि इंडिया का टारगेट था 2022 तक 100 गीगावाट सोलर पावर का, लेकिन हम वो पूरा नहीं कर पाए। हमारा टारगेट 100 गीगावाट का था, हम रहे कितने पे गए, 55 गीगावाट पे। तो ये भी आपको बता दूं कि हमारा टारगेट था 100 का, लेकिन हमने पूरा कितना किया, 55 गीगावाट। अच्छा, 55 गीगावाट में जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है उस हिसाब से हम इंडिया फिफ्थ रैंक पर आता है। याद रखिएगा, India currently holds fifth rank after China, after USA, after Japan and after Germany. तो China, USA, Japan, Germany, C U J G, याद रखिएगा, चाइना, यूएसए, जापान, जर्मनी, जिसमें चाइना के पास हाईएस्ट कैपेसिटी है और इंडिया के पास अभी पाँचवें नंबर की कैपेसिटी है, ठीक है ना। तो 55 गीगावाट के साथ है ये, and that is the thing which is important. अब ये रिन्यूएबल, ऑब्वियस सी बात है, रिन्यूएबल एनर्जी का जो हमारा टारगेट है, हमने, अ, 500 गीगावाट का टारगेट सेटअप कर लिया है। दूसरा हमने बोल दिया कि हम 2070 तक, अ, क्लाइमेट, अ, वो, अ, मतलब कार्बन न्यूट्रल कंट्री बन जाएंगे। तो इन सारे टारगेट्स को पूरा करने के लिए रिन्यूएबल एनर्जी का डेवलपमेंट और ये आपका सोलार एनर्जी का डेवलपमेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड इसी कारण से इंडिया प्रयासरत रहेगा कि 2030 जो आने वाला समय है वहाँ पे अपने टारगेट्स को पूरा करे, है ना। That is the thing which is important. I hope you got clarity. Solar power is बहुत is very important for India. <laughs> मैं बोल रहा था इज, इज बहुत इंपॉर्टेंट फॉर इंडिया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तो ये सब आपको समझ में आ गया होगा। I hope you got clarity regarding that, आपने ये समझा। और अब एक दूसरा चैलेंज इंडिया के पास एक और है रिन्यूएबल एनर्जी में, ग्रिड। रिन्यूएबल एनर्जी का जो ग्रिड होगा, जैसे कि एक, एक एनर्जी निकल रही है आपकी विंड से, एक एनर्जी आपकी निकल रही है सोलार से। अब आपको इसको कनेक्ट करना है ग्रिड में, तो किस तरीके से होगा, तो that is a major challenge कि सोलर रिन्यूएबल एनर्जी का जो ग्रिड है वो भी बनाना एक मेजर चैलेंज है इंडिया के लिए। सो, आज इतने ही टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे आपके साथ। एडिटोरियल मेरे हिसाब से आज आप स्किप कर सकते हैं, कोई आपको ऐसा लॉस नहीं होने वाला है, है ना। केवल एक प्रीलिम्स के इम्पॉर्टेंट फैक्ट था जो कि मैं आपको बताना चाहता था इसमें, एक हाइपोग्लाइसीमिया और हाइपरग्लाइसीमिया। तो हाइपरग्लाइसीमिया जब आपकी ब्लड में शुगर, ब्लड शुगर का कंटेंट बहुत ज़्यादा बढ़ जाए तो हाइपर उसको ग्लाइसीमिया बोलते हैं, जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। और अगर कम हो जाए ब्लड शुगर का कंटेंट तो वो भी एक प्रॉब्लम है, उसको हाइपोग्लाइसीमिया बोलते हैं। ये एक पहला फैक्ट है। और दूसरा फैक्ट एक एडिटोरियल में था जिसका नाम है, अ, देसी नमा माला, माला, देसी नामा माला। तो देसी नामा माला बेसिकली आचार्य हेमचंद्र द्वारा, he was a major Jain scholar, poet, mathematician, philosopher, इन्होंने प्रोड्यूस किया था Desi Nama Mala, which was a treatise on the importance of Prakrit words used in Gujarat of his times as against those from Sanskrit. तो इन्होंने देसी नामा माला लिखा था जिसमें उन्होंने बताया था कि प्राकृत के जो शब्द यूज होते हैं गुजरात में, है ना, they are used in Gujarat of his times, uh, as against those from Sanskrit, है ना। संस्कृत के थोड़ा मतलब लैंग्वेज के इशूज़ के ऊपर लिखा गया था कि हर लैंग्वेज का इंडिपेंडेंस एग्जिस्टेंस होता है, कोई आप एक लैंग्वेज थोप नहीं सकते। जैसे पहले के टाइम में ना आप संस्कृत थोप सकते थे, आज के टाइम में ना आप हिंदी थोप सकते हैं। तो आचार्य हेमचंद्र याद रखेगा, major Jain scholar, poet, mathematician and philosopher, produced Desi Nama Mala, which was a treatise on importance of Prakrit words used in the Gujarat of his times as against those, those from Sanskrit. So that is it for the day, friends. I hope you liked that video. Please like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.